बिहार के पटना में नितीश मंत्री मंडल में मंगलवार को विभागों का बटवारा कर दिया गया खास बात रही कि नितीश कुमार ग्रहे विभाग भाजपा को देने पर नजर नहीं आए मुखे मंत्री ने अपने पास ग्रहे, सामाने प्रशासन, कैमिनेट निग्रानी और निर्वाचन विभाग के अलावा वे सभी विभाग रखे हैं जो अभी किसी को आबंटित नहीं किये गए विजय कुमार चौधरी को ग्रामीन कार्य, ग्रामीन विकास, जल संसाधन, सूचना जन संपर्क तथा संसधिय कार्य का मंत्री बनाया गया है तारकिशोर प्रसाद को वित वानि जकर, पर्यावर्ण वेवन, आपदा प्रबंधन, सूचना प्रोध्योगी की तथा नगर विकास की जिम्मेदारी दी गई है वही रेणु देवी को पंचायती राज, पिछड़ा एवं अत्यंत पिछड़ा कल्यान तथा उद्योग विभाग सोपा है अशोक चोधरी को भवन निर्मान, अल्प संख्यक एवं विज्ञान प्रावेहदी की विभाग का मंत्री बनाया गया है आपको बता दे कि शपत लेने वाले पंद्रा में से साथ मंत्री पिछड़े वर्ग से भाजपा के कोटे से दो डिप्टी सीम समेथ साथ मंत्री हैं विजेंद्र यादव को उर्जा, मद्य निशेद, योजना और खाद्य तथा उभोकता मामलों के विभाग का मंत्री बनाया गया है मेवालाल चोधरी के जिम्में शिक्षा विभाग की जिम्मेदारी रहेगी मुकेश, साहनी, पशुपालन और मत्से विभाग के मंत्री बनाये गये हैं मंगल पांडे को स्वास्थे, पत्परिवहन तथा कला संस्कृती विभाग की जिम्मेदारी दी गई है अमरेंद्र प्रताप सिंग को क्रिशी, सहकारिता और गन्ना विभाग का मंत्री बनाये गया है रामप्रीत पास्वान के पास लोग स्वास्थे अभियंतरन विभाग की जिम्मेदारी रहेगी रामसुरत राय को राजस्वेम कानून विभाग का मंत्री बनाए गया है शीला मंडल को परिवहन, संतोष मांजी को लगु और सिचाई तथा नुसूचित जाती-जञती कल्यान मंत्री बनाए गया है जीवेश मिश्रा को प्रियाटन, शर्म और खनन मंत्री बनाए गए हैं जीवेश मिश्राज गरना जूति गार्दन, आज बनाए राओ गए हैं